गुड मॉर्निंग दोस्तों। वीडियो का टाइटल देख के तो आपको पता चल ही गया होगा कि आज हम लोग किस विषय पे डिस्कशन करेंगे। तो ये वीडियो लाने में मुझे थोड़ा सा लेट हुआ क्योंकि मैं एक ही पौधे पे आपको करके दिखाना चाहता था। तो आज भी वही दो सेम पौधे हैं, एक है वृष्टि, दूसरा है रोज़ ओडोनिल। तो जिन्होंने मेरा पिछला वीडियो देख लिया है उन्हें पता है कि ये पौधे कितने छोटे थे। मैंने यहाँ पे एज अ सैंपल सेम पौधा इसलिए चूज़ किया कि मैं आपको शो करना चाहता था कि इट्स एक्चुअली पॉसिबल. तो दोस्तों अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बगल में दिए हुए घंटी को दबा दे ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशन आपको सही समय पे मिलते रहे। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपसे एक बात क्लियरली बता देना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि इसका ऑल्टरनेटिव क्या है, दूसरा कौन सी चीज़ों से हम वही सेम रिजल्ट पा सकते हैं। एक्चुअली दोस्तों ये काफ़ी सारा टेस्ट के बाद ये फाइनल रिजल्ट पे हम लोग पहुंचते हैं। जो लोग अच्छे ग्रो कर रहे हैं एटलीस्ट आपको देखने से पता चल जाएगा कौन अच्छा ग्रोअर है कौन नहीं है। पौधे का हाइट, पौधे का पत्तों का कलर, ये सारा चीज़ मैटर करता है। तो डेफिनेटली अगर आपको रिज़ल्ट यही चाहिए जैसा मैं आपको शो कर रहा हूँ यही चाहिए, तो जो चीज़ मैं बताऊँगा वो आपको अरेंज करना पड़ेगा। इसका एक्चुअल में कोई ऑल्टरनेटिव नहीं होता है। I am sorry for that, but उसका कोई सच में ऑल्टरनेटिव नहीं है। लेकिन जो लोग अपने घर के लिए गुलाब को उगाना चाहते हैं, कोई Exhibition लेवल ये सब उनके लिए कोई मैटर नहीं करता है, उनके लिए मैं बता देता हूँ, सूखे गोबर को आप पानी में डाल के रख दीजिए तीन दिन के लिए, ऊपर का पानी रेड कलर का हो जाएगा और उसमें आपको ह्यूमिक एसिड और जिब्रालिक एसिड का कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। लेकिन वो बहुत ज़्यादा स्लो है, इसलिए इस पर्टिकुलर केस में हम लोग उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। हमें ग्रैनुलर फॉर्म या लिक्विड फॉर्म में ही चाहिए। मैं ग्रैनुलर फॉर्म यूज़ करता हूँ, मैंने पहले भी आपको शो किया है। तो चलिए आज का मेन डिस्कशन पे वापस आते हैं। तो हमें आज के लिए चाहिए नीम cake, mycorrhiza bacteria, rhizome SP और ट्राइकोडर्मा विरिडी। ये चारों के चारों ऑर्गेनिक है। आपके जानकारी के लिए मैं एक पर्टिकुलर चीज़ बता देता हूँ कि सिर्फ ऑर्गेनिक और सिर्फ केमिकल से आपका काम नहीं बनेगा, आपको परफेक्ट टाइम में परफेक्ट चीज़ों का कॉम्बिनेशन बना के ही देना होगा, अदरवाइज़ आपको सही रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। तो सबसे पहले तो हम लोगों ने पौधे का जो रसोई घर है उसका रूट वो कंप्लीट कर लिया है, क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने आपको शो किया था ह्यूमिक एसिड रूटिंग हार्मोन, ये दो पर्टिकुलर चीज़ वहाँ पे पौधे का रूट ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल है। और आज हम लोग बनाएंगे उसमें, ये देखिए ये है एजोटोबैक्टर और नाइट्रोबैक्टर। एक्चुअली गुलाब के पौधे में ये चीज़ मौजूद नहीं होते हैं। इनका काम है कि जो भी खाना हम लोग डालते हैं वो पौधे का एकदम परफेक्ट, जो पौधा जिस हिसाब से वो पर्टिकुलर चीज़ को इंटेक करता है उसे बना के पौधे को देना। तो डेफिनेटली ये चीज़ अगर रूट में पहुंच गया तो पौधा बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। जब भी हम लोग खाना डालेंगे उसमें पौधा काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगा। तो यहाँ पे मैंने नीम केक ले लिया है, ये माइक्रोराइजा भी मैंने इसमें मिला दिया है और इसमें थोड़ा सा राइजोम एसपी भी मिला हुआ है। तो ये सारा चीज़ एक्चुअली ऑर्गेनिक है, तो थोड़ा ज़्यादा या कम कोई दिक्कत नहीं होता है। थोड़ा ज़्यादा भी पड़ गया तो आपको कोई टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। तो मैं इसमें ट्राइकोडर्मा विरिडी मिला रहा हूँ। एक्चुअली दो पर्टिकुलर चीज़ यहाँ पे काम का है आपका। सबसे पहले तो है राइजोम एसपी और दूसरा चीज़ है माइक्रोराइजा। और ये जो ट्राइकोडर्मा विरिडी और नीम केक इसमें मिलाया जा रहा है, इसका रीज़न भी मैं आपको बता देता हूँ। एक्चुअली होता क्या है, जिस दिन आप लास्ट केमिकल का एप्लीकेशन करेंगे उसके बाद सात दिनों तक पौधे को ब्लैंक छोड़िए, क्योंकि वहाँ पे कोई भी केमिकल का एप्लीकेशन हो गया, स्पेशली फंगिसाइड या पेस्टिसाइड का, तो ये तो एक्चुअली हम लोग बैक्टीरिया इसमें मिला रहे हैं, तो फंगिसाइड या पेस्टिसाइड ये तो समझ नहीं पाएगा कौन सा बेनिफिशियल बैक्टीरिया है कौन सा आपका बेनिफिशियल नहीं है, वो सबको जाके मार देगा। तो ये जो काम हम लोग कर रहे हैं तो इसका कोई फ़ायदा हमको नहीं मिलेगा, तो ये बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो चलिए ये देखिए, मैंने इसका बेस से थोड़ा सा पोर्शन लगभग एक से डेढ़ इंच मिट्टी बाहर निकाल दिया है। जो मिक्सचर हम लोगों ने बनाया था वो इसके बेस के चारों तरफ डाल देंगे और ऊपर से मिट्टी को कवर कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो नीम केक और ट्राइकोडर्मा विरिडी को मिलाया गया है उसका काम है, एक्चुअली हम लोग कोई केमिकल पेस्टिसाइड या फंगिसाइड का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो डेफिनेटली पेस्ट अटैक कभी भी हो सकता है। तो उससे बचने के लिए हमें ये ऑर्गेनिक वाला यूज़ करना है। अदरवाइज़ वहाँ पे बाई चांस अगर पेस्ट अटैक हो गया तो आप कुछ अच्छा करने के चक्कर में आपके पौधे का बहुत ज़्यादा बुरा हो जाएगा। तो डेफिनेटली उसका प्रोटेक्शन के हिसाब पे आपको कुछ ना कुछ डालना है। और नीम केक ये जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ ये एरिस कंपनी का है और काफ़ी बेहतर रिज़ल्ट प्रोवाइड करता है। जो लोकल मार्केट में मिलते हैं उससे काफ़ी बेहतर रिज़ल्ट आता है इसमें। ऐसा नहीं है कि मैं एरिस को प्रमोट कर रहा हूँ, लेकिन हाँ ये डेफिनेट है कि आपका लोकल मार्केट में जो हमको मिलता है उससे रिज़ल्ट इसका बहुत बेहतर आता है। इसलिए मैं खुद इस्तेमाल वही करता हूँ और आपको सजेस्ट भी वही करूँगा करने के लिए। जैसे कि मैंने माइक्रोराइजा बैक्टीरिया जो यूज़ किया वो मल्टीप्लेक्स कंपनी का था, क्योंकि ये एक्चुअली टेस्टेड प्रोडक्ट है, मैंने खुद टेस्ट किया है, उसके बाद ही आपको शो कर रहा हूँ ये पर्टिकुलर चीज़।
और एक बात का ध्यान रखना है कि ऊपर से नया पत्ता जब भी बाहर निकल के आए उसके ऊपर इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे ज़रूर करें, अदरवाइज़ Thrips अटैक हो गया तो पौधे का जो ग्रोथ है वो रुक जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आपका कोई सवाल है आप वहाँ पे पूछिए, मैं आंसर ज़रूर दूंगा। कभी-कभी थोड़ा सा लेट हो जाता है जवाब देने में, तो उसके लिए सॉरी। और वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।